हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 11.5 का Question number 5। तो Question number 5 क्या कहता है, solve the following riddles, you may yourself construct such riddles. यहाँ पे हमसे कह रहा है कि ये जो रिडल्स दे रखी हैं, यहाँ पे हमारी चार रिडल्स दे रखी हैं बेसिकली, दो ये दे रखी हैं और दो यहाँ पे, ये चारों हम करेंगे। और यहाँ पे कह रहा है कि इनको हमें सॉल्व करना है। आगे कहता है कि हम अपनी तरफ से भी जो है कुछ पहेलियां कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। रिडल माने पहेली। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, हु एम आई, मैं कौन हूं, यानी इसमें बताना है कि आई क्या है। तो पहली रिडल दे रखी है, go round a square counting every corner thrice and no more, add the count to me to get exactly 34। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, इसको हम फिर से देख लेते हैं। गो राउंड आ स्क्वायर, पहले हम एक स्क्वायर बना लेते हैं इस तरह से, ठीक है, और इस स्क्वायर के राउंड करना है, काउंट एवरी कॉर्नर। हमने मान लिया यहां से स्टार्ट किया तो एक ये, सेकंड यहाँ, थर्ड यहाँ, फोर्थ यहाँ, तो एक राउंड में फोर कॉर्नर मिल गए। आगे कहता है थ्राइस एंड नो मोर, तो एक बार काउंट करने में कितने कॉर्नर मिले, फोर। और ये कह रहा है थ्राइस, यानी तीन बार हमें इसको राउंड करना है। तो यहाँ पे एक बार में फोर मिले, सेकेंड टाइम करेंगे तब फोर मिलेगा, और थर्ड टाइम करेंगे तब भी फोर मिलेगा, तो ये कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। आगे कहता है कि add the count to me, तो जो तुमने काउंट किया है उसको मुझ में ऐड करो। यहाँ पे जो आई है ना, इसमें ऐड करो। तो हम आई को मान लेते हैं कि ये एक्स है, यानी मैं जो हूँ वो एक्स हूँ। तो अब एक्स में कितना ऐड करना है, जो काउंट किया है, यानी एक्स प्लस ट्वेल्व। और आगे कहता है टू गेट एग्जैक्टली 34, यानी अगर हमने इसको इसके साथ ऐड किया तो हमें क्या मिल रहा है, 34। तो ये इक्वल हो जाएगा 34 के। तो अब हमें क्या करना है, आई फाइंड आउट करना है, तो यानी x की वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो यहां से अगर हम देखें तो x is equals to क्या आ जाएगा, इस 12 को हम इधर लेके चले जाएंगे, ये हो जाएगा 34 माइनस ट्वेल्व। और 34 में से जब 12 जाता है तो कितना बचता है, यहाँ पे हम माइनस कर लेते हैं, 34 12, 4 में से 2 जाएगा 2 बचेगा, 3 में से 1 जाएगा 2 बचेगा, तो ये आ गया 22। तो यहाँ पे जो आई है यानी कि जो मैं हूँ वो 22 हूँ। नेक्स्ट हमें क्या दे रखी है, for each day of the week make an up count from me, if you make no mistake you will get 23। तो यहाँ पे ये कहना क्या चाह रहा है कि मैं एक ऐसा नंबर हूं कि जहां से अगर हम वीक को काउंट करें, जैसे मान लेते हैं कि मैं जो हूं वो 5 हूं, ठीक है, तो वीक में क्या होता है, पहले होता है संडे, फिर मंडे, फिर ट्यूसडे, फिर वेडनेसडे, फिर थर्सडे, फिर फ्राइडे, फिर सैटरडे। तो यानी अगर मैं फाइव हूँ तो फाइव के बाद क्या आएगा, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व। तो इसका मतलब हमें यही चीज देखना है कि मैं क्या हूँ। तो यहाँ पे हम आई को जो है वो एक्स मान लेते हैं। ये तो हमने ऐसे ही समझाने के लिए फाइव ले लिया था, हमें पता नहीं है कि कौन सा नंबर होगा। तो यहाँ पे हमने आई को ले लिया एक्स। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एक्स में यहाँ पे वन ऐड करेंगे तो x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, x plus five, x plus six, x plus seven. तो यहाँ पे जब हम आए तो एक्स प्लस सेवन मिल गया, तो ये आ गया एक्स प्लस सेवन। आगे कहता है if you make no mistake, तो हमने कोई मिस्टेक तो की नहीं, एक्स प्लस सेवन हमें मिल गया बगैर मिस्टेक के। You will get twenty three, तो यहाँ पे आके हमें क्या मिलता है ट्वेंटी थ्री, यानी ये जो एक्स प्लस सेवन आया है ये किसके इक्वल होगा, ये ट्वेंटी थ्री के इक्वल होगा। तो यहाँ से अगर हम x की वैल्यू देखें तो ट्वेंटी थ्री को ऐसे ही लिख लेते हैं, इस सेवन को जब हम इधर ले जाएंगे तो ये माइनस का सेवन हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री में से अगर सेवन जाएगा तो कितना बचेगा सिक्सटीन, तो x की वैल्यू आ गई सिक्सटीन। तो इसका मतलब यहाँ पे जो मैं हूँ वो सिक्सटीन है। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट हमें क्या दे रखा है, यहाँ पे थर्ड रिडल दे रखी है। तो यहाँ पे थर्ड रिडल क्या दे रखी है, I am a special number, मैं एक स्पेशल नंबर हूँ। Take away from me a six, मेरे में से सिक्स को निकाल दो। A whole cricket team you will still be able to fix. तो यहाँ पे कह रहा है कि मैं एक ऐसा नंबर हूं कि मेरे में से अगर सिक्स तुमने निकाल दिया तब भी तुम एक क्रिकेट की टीम जो है वो बना सकते हो। तो यहाँ पे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि क्रिकेट की टीम में कितने प्लेयर्स होते हैं। तो क्रिकेट की टीम में जो है वो इलेवन प्लेयर्स होते हैं। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि आई क्या है, यानी कि मैं, तो मैं जो हूँ वो एक्स हूँ। अब अगर हम मेरे में से यानी एक्स में से सिक्स को माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगी, एक क्रिकेट की टीम यानी कि इलेवन मिल जाएगा। तो ये हमारी इक्वेशन बन गई। अब यहाँ पे ये सिक्स है, सिक्स को जब हम इधर लेके जाएंगे तो ये माइनस का है, इधर जाएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, तो ये हो जाएगा इलेवन और ये इधर जाएगा तो ये प्लस का सिक्स। इलेवन में सिक्स ऐड करेंगे सेवनटीन, तो x जो है वो आ गया सेवनटीन, यानी यहाँ पे जो मैं हूँ जो स्पेशल नंबर है वो सेवनटीन है। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट हमारी रिडल क्या दे रखी है, tell me who I am, बताना है कि मैं कौन हूँ। I shall give a pretty clue, मैं एक क्लू दे रहा हूँ। You will get me back, तुम मुझे वापस पाओगे if you take me out of 22। अब अगर तुम मुझे 22 में से वापस करोगे तो मुझे ही वापस पा जाओगे। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि मैं जो हूँ वो x हूँ। तो यहाँ पे कहता है कि 22 में से अगर मुझे माइनस करोगे यानी टेक आउट करोगे तो क्या मिलेगा, मैं बैक हो जाऊंगा, यानी कि मैं वापस आ जाऊंगा। तो यहाँ पे मैं जो है वो x है, तो इसका मतलब हमें वापस x मिल जाएगा। अब हमें इक्वेशन मिल गई तो इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे 20 को ऐसे ही लिखा रहने देते हैं और इस x को जब हम इधर लेके जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसको ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, ये हो जाएगा प्लस का x और x प्लस x ये हो जाता है 2x। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 2x को ऐसे ही लिख लेंगे, ये 20 है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा, सॉरी यहाँ पे 22 है तो ये 22 रहेगा। यहाँ पे ये हो जाएगा, ये मल्टीप्लिकेशन में ये इधर जाएगा तो ये डिवीजन में चला जाएगा और ये टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, तो x is equals to eleven आ गया। तो यहाँ पे मैं जो हूँ वो 11 हूँ। तो यहाँ पे हम ऐसे देख भी सकते थे कि 22 में से क्या माइनस करें कि हमें वही नंबर मिल जाए, तो 22 में से हम 11 माइनस करेंगे तो 11 मिल जाएगा। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।